अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्किल्स प्रोवाइडर YouTube चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद करता हूं। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपनी वीडियो को सर्च में कैसे ला सकते हैं और उससे हजारों व्यूज कैसे ले सकते हैं। देखिए, आप अगर कहें कि मैं सिर्फ शेयरिंग करके व्यूज लूं या मेरी वीडियो YouTube खुद वायरल करे तो बहुत टाइम लगेगा आपको, हो सकता है सालों साल लग जाए। लेकिन अगर आप प्लान करके एक प्रॉपर वे से काम करते हैं YouTube के ऊपर, आप कहते हैं कि यार कोई भी फॉर एग्जांपल सर्च करता है how to rank YouTube video, आप चाहते हैं कि यार मेरी वीडियो इस कीवर्ड के ऊपर रैंक हो जाए, बेशक टॉप फाइव या टॉप टेन के अंदर आ जाए लेकिन रैंक हो जाए, तो व्यूज आपको आना शुरू हो जाएंगे। यही काम आपको आज मैं कंप्लीट सिखाने जा रहा हूं कि आप अपनी वीडियो को सर्च में कैसे ला सकते हैं। YouTube सर्च से आपकी वीडियो वायरल भी हो जाएगी और आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज भी आएंगे और आपको सब्सक्राइबर्स भी मिलेंगे, आपका चैनल भी ग्रो हो जाएगा। ये काम कैसे करना है, मैनुअल काम आपको सिखाऊंगा। आप मैनुअल काम करेंगे तो आपको इसका रिजल्ट 100% मिलेगा। अगर आप किसी वेबसाइट जनरेटर के पीछे पड़े हुए हैं कि वो टैग जनरेट करके दे दे, टाइटल जनरेट करके दे दे, तो उसको छोड़ें और मैनुअल देखें। जो मैनुअल काम होता है उसके ऊपर अमल करें, उससे ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ चलते हैं और वहां पर सीखते हैं कि कैसे आप ये सारा काम करेंगे। टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन आप कैसे तैयार करेंगे ताकि आपकी वीडियो सर्च में आए और वायरल हो जाए। वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और अगर चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लेना।
तो जी दोस्तों, हम सीखते हैं आज की इस वीडियो के अंदर मैनुअल कैसे आप अपना टाइटल निकाल सकते हैं, कैसे आप अपनी डिस्क्रिप्शन बना सकते हैं, कैसे आप अपने टैग्स निकाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने मैनुअल निकालनी है। मैनुअल निकालने का मकसद ये है कि आप YouTube से ही चीज़ें लेंगे। कुछ टूल्स वेबसाइट्स होती हैं जो कि जनरेट कर देती हैं, लेकिन मैं उन चीज़ों के ऊपर यकीन नहीं करता। आप इस तरीके से अगर काम करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अच्छा जी, कैसे करना है? सबसे पहले तो आपका टॉपिक एक मेन कीवर्ड, ज़ाहिर सी बात है आपने वीडियो बनाई होगी। मैंने एक वीडियो बनाई है ऑनलाइन जॉब्स के हवाले से। मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ ऑनलाइन जॉब्स। यहाँ पर मैंने जॉब ऑनलाइन जॉब सर्च किया। यहाँ पर आप देखें कि आपके सामने ये सजेस्टेड keywords आ गए हैं। ये, ये YouTube की तरफ से सजेशंस हैं, यानी कि ये चीज़ें लोग सर्च करते हैं तो ये YouTube अपने पास स्टोर कर लेता keywords. अच्छा, अब ज़्यादातर लोगों की यही फितरत होती है कि वो एक दो वर्ड टाइप करते हैं, फिर उसके बाद नीचे जो सजेशन के अंदर आ रही होती चीज़ें उनमें से जो उसका कीवर्ड होता है जिसके ऊपर वो सर्च करना चाहता है वो उसके ऊपर क्लिक कर देता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर ऑनलाइन जॉब्स एट होम मैं सर्च करना चाहता हूँ तो मैं ऑनलाइन जॉब्स एट होम के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब आपने जो भी टैग्स लेने हैं वो सारे आपने यहाँ से चूज करने हैं। अब मैं कैसे करता हूँ, मैं इसके लिए सिंपल कॉपी पेस्ट, अगर मैं इनको एक एक करूँगा तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी। मैं क्या करता हूँ, इसकी प्रिंट स्क्रीन कर लेता हूँ और सिंपल मैं यहाँ पर आ जाता हूँ पेंट के अंदर। पेंट के अंदर आने के बाद मैं इसको यहाँ पर ओपन करके रख लेता हूँ और साथ में मैं अपना नोटपैड ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ जैसे कि ऑनलाइन जॉब्स, उसके बाद ऑनलाइन जॉब्स एट होम, उसके बाद ऑनलाइन जॉब्स इन पाकिस्तान, ये हो गया मेरा। उसके बाद ऑनलाइन जॉब्स फॉर स्टूडेंट्स, उसके बाद आ गया, ये ठीक हो गया। चार कीवर्ड मुझे यहाँ से मिल गए। उसके बाद मैं यहाँ पर करता हूँ सिंपल जॉब्स करता हूँ, तो इसमें जॉब्स दूसरी आ जाएंगी। हम जॉब्स फॉर यहाँ पर देखें, जॉब्स फॉर किया तो jobs for students in Pakistan, jobs for students, jobs for girls, jobs for female in Pakistan, ये मैं इसको प्रिंट स्क्रीन कर लेता हूँ। अच्छा, उसके बाद मैं इसको पेंट में पेस्ट कर दूंगा और दोबारा यहाँ पर इन पे ये अपना नोटपैड ओपन करके यहाँ पर कर लूँगा जॉब्स फॉर स्टूडेंट्स, उसके बाद jobs for girls, jobs for वो फीमेल्स, फीमेल, ये मैंने टाइप कर लिया। उसके बाद फिर आ जाता हूँ ऑनलाइन वर्क फ्रॉम, ये देखें online work from home jobs, online work from home, ये मैं इसको कर लेता हूँ। ये थोड़ा सा टाइम लगेगा मैनुअली, लेकिन ये कीवर्ड आपके सर्च के अंदर आते हैं। ये 100% मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कीवर्ड आपके सर्च में आएंगे। जैसे कि online work from home jobs, online work from home, और आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं online work, online work from mobile, उसके बाद इस वीडियो के अंदर मैंने रिलेटेड कुछ keywords डालने हैं जो मैंने सर्च करने हैं। इसके अंदर मैंने बात की है फ्रीलांसिंग की। फ्रीलांसिंग यहाँ पर देखें, freelancing in Pakistan, freelancing websites, मैं फ्रीलांसिंग इन पाकिस्तान ये कॉपी कर लेता हूँ। उसके अलावा जो बात आपने अपनी वीडियोस के अंदर की होंगी ना, उन बातों के हवाले से आपने कीवर्ड निकालने हैं अपने। फ्रीलांसिंग की बात की, उसके बाद मैंने बात की है ब्लॉगिंग, ब्लॉगिंग मैंने बात की है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर YouTube के बारे में बात की है, अर्न मनी फ्रॉम YouTube. ये मेरे कीवर्ड टैग्स हो गए। अब मैंने इसका टाइटल बनाना है। टाइटल बनाने के लिए मैं यहाँ पर आकर सर्च करता हूँ online jobs for students to earn money in Pakistan. ये अब टाइटल आ गया जी। अब इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसको सर्च करके भी देख लें। अब इसको सर्च किया तो आपको यहाँ पर देखें ये एक वीडियो पहले ही मेरी आ चुकी है, क्योंकि इसके अंदर भी मैंने स्टूडेंट्स ऑनलाइन जॉब्स का कीवर्ड यूज़ किया हुआ, तो ये मेरी वीडियो एक पहले ऑलरेडी आ चुकी है। उसके अलावा आपको यहाँ पर ये काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि इस टाइटल के ऊपर ऑनलाइन जॉब्स के हवाले से ही बात की जाती है। तो मैं इसको अपना टाइटल रख लूँगा। ये मेरा टाइटल आ गया। उसके बाद डिस्क्रिप्शन मैंने बनानी है। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने यही कीवर्ड यूज़ करते हुए मैं डिस्क्रिप्शन बनाऊंगा। कैसे? फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा सा आपको, अगर आपको इंग्लिश नहीं भी आती तो आप उर्दू, रोमन उर्दू में भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं लिखता हूँ जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऑनलाइन जॉब्स इन पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे कि आप घर बैठे कैसे ऑनलाइन जॉब्स कर सकते हैं। इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से बताया गया है कि आप ऑनलाइन जॉब्स एट होम कैसे कर करेंगे और उससे पैसे कैसे कमाएंगे। अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो इस वीडियो को फुल वॉच करें, क्योंकि इसमें हमने ऑनलाइन जॉब्स फॉर स्टूडेंट्स के बारे में भी बताया है। ये देखें, इसके अंदर मैंने मुख्तलिफ अपने keywords को यूज़ कर दिया, यानी कि ये टैग्स को यूज़ कर दिया। अब ये keywords मेरे टाइटल के अंदर भी आ गए हैं, ये कीवर्ड मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर आ गए हैं, ये कीवर्ड मेरे टैग्स के अंदर भी आ गए हैं। अब इससे ये, ये आपकी समझ लें कि SEO आपने कर ली है, यही आपकी वीडियो की ऑप्टिमाइजेशन है। ये टाइटल निकल आया आपका, ये आपकी डिस्क्रिप्शन निकल आई, ये आप और मज़ीद बढ़ा लीजिएगा जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा इनको यूज़ करेंगे, लेकिन पैराग्राफ की शक्ल में, एक फ़िक्रे की शक्ल में। ऐसे ही नहीं कि आपने इनको ऐसे ही आप डिस्क्रिप्शन के अंदर पेस्ट कर दें, नहीं, इसको एक पूरे पैराग्राफ की शक्ल में आप अपने टैग्स को यूज़ करेंगे तो ये वीडियो आपकी सर्च के अंदर आएगी ही आएगी, कंफर्म है, गारंटी है। अब ये हमारे पास टैग्स आ गए, इनको हम अपनी वीडियोस के अंदर यूज़ करेंगे। ये था तरीका कि आप अपने वीडियो के लिए टाइटल, डिस्क्रिप्शंस और टैग्स मैनुअली YouTube से कैसे सर्च करते हैं। इससे आपको अच्छा रिस्पांस मिलता है। आपको एक चीज़ और दिखा दूं, यहाँ पर अगर आप ने विड आई क्यू एक्सटेंशन कर रखी होगी तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें बताता है कि ये वाला कीवर्ड जो है ये अभी की बात हो रही है कि अभी तक ये डिस्क्रिप्शन के अंदर सेम नहीं यूज़ हुआ और टाइटल के अंदर भी सेम नहीं यूज़ हुआ, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कंपटीशन आपको यहाँ पर बता रहा है लो है, ठीक हो गया। इसके बाद अगर हम ऑनलाइन जॉब्स की बात करते हैं, ऑनलाइन जॉब्स फॉर स्टूडेंट्स की बात करते हैं, ऑनलाइन जॉब्स फॉर स्टूडेंट्स, तो इसके ऊपर भी हम देख लेते हैं कि इसका सर्च वॉल्यूम भी है, उसका सर्च वॉल्यूम ज़ीरो था, लेकिन इसका सर्च वॉल्यूम है। ये आपको दिखाने का मकसद क्या है कि आपने ऐसे किसी कीवर्ड के ऊपर काम नहीं करना जिसका सर्च वॉल्यूम ही ना हो, आपने उसके ऊपर काम करना जिसका सर्च वॉल्यूम तो हो। आपको यहाँ पर ये शो करवा रहा है कि इसका सर्च वॉल्यूम है और इसका कंपटीशन भी मीडियम है। इसको यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि लास्ट सेवन डेज के अंदर ये टाइटल के अंदर कितनी दफ़ा यूज़ हो चुका है, तीन दफ़ा। डिस्क्रिप्शन के अंदर छः दफ़ा यूज़ हुआ है।
उसके बाद टॉप क्रिएटर कौन है, उसके चैनल का नाम यहाँ पर आ चुका है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाती हैं। आप YouTube से देखेंगे ना तो आपको YouTube से सारी चीज़ें कंफर्म पता चलेगा। फिर आप एक अच्छी अपनी वीडियो के लिए कंटेंट आप निकाल सकेंगे। अब मैंने मेन कीवर्ड मेरा ये है, ठीक हो गया, ये यूज़ हुआ हुआ है मेरा online jobs for students to earn money in Pakistan, ठीक हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताता हूं कि इनका इस्तेमाल करते हुए प्रॉपर वीडियो की अपलोडिंग कैसे करते हैं, जिससे आपकी वीडियो वायरल भी हो और आपकी वीडियो का एड्स भी कम ना हो। यानी कि आप बाज़ टाइम होता है कि एड्स का साइन येलो हो जाता है, वो भी हम ख़त्म करेंगे, आपको बताएंगे कि कौन सी सेटिंग से आपका एड साइन ग्रीन रहता है। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ में बनेगा बेल का आइकन, उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली नेक्स्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।